नमस्कार दोस्तों, मैं स्वागत कर रहा हूं आपका Tet Aspirant यूट्यूब चैनल के अंदर। तो इसके अंदर बेसिकली हम बेटा देखते हैं HTET 2020 के अंदर quantitative aptitude, reasoning ability and mathematics की प्रिपरेशन करते हैं। तो इसके अंदर हम बेसिकली 50 क्वेश्चंस को टारगेट करते हैं आउट ऑफ 150 क्वेश्चंस। बेटा 150 क्वेश्चंस में से हम 50 क्वेश्चंस को टारगेट करते हैं। 10 क्वेश्चन हमारे मात्रात्मक योग्यता के होते हैं, 10 हमारे तार्किक अभिक्षमता के होते हैं और 30 क्वेश्चंस हमारे गणित के होते हैं। 30 क्वेश्चन हमारे गणित के होते हैं, 10 एप्टीट्यूड के, 10 रीजनिंग के होते हैं बेटा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो बेटा आज हम डिस्कस करेंगे परसेंटेज, परसेंटेज के क्वेश्चंस को, हम प्रतिशत के क्वेश्चनों को डिस्कस करने जा रहे हैं। तो ठीक है, परसेंटेज प्रतिशत। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, तो उसको बताएंगे आप कि क्या है हमारा राइट आंसर। क्या है बेटा राइट आंसर, बताइए जल्दी से। If 120 is 20% of a number, then 120% of that number will be। किसी संख्या का 20% 120 है तो उस संख्या का 120% कितना होगा? तो देखो भाई, जैसे कि ये क्वेश्चन है, जैसे इक्वल वाला है, ये कह रहा है किसी संख्या का 20% हमारा किसके बराबर है, 120 के बराबर है। तो 1% निकालेंगे तो ये 20 नीचे चल जाएगा इसके, तो ये कितना आ जाएगा, 6 आ जाएगा। कितना आ जाएगा भाई, 6 आ जाएगा। 1% हमारा 6 आ गया। अब हमें निकालना कितना है, 120% निकालना है। 120% निकालने के लिए क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे 120 से, कितना आ गया, 0, ये आ गया 720। ऑप्शन नंबर डी क्या है, बिल्कुल राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर डी क्या है, बिल्कुल राइट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए। चीज़ें क्लियर हो रही है। तो एक इस टाइप का क्वेश्चन आता है और एक हमारा आता है मोर और लेस वाला, तो वो आगे देखते हैं। ठीक है, अब इसका राइट आंसर हमारा डी पार्ट हो गया। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
अब ये देखो क्वेश्चन क्या है। If the income of Ram is twelve one by two percent more than that of Shyam, the income of Shyam is less than that of Ram by. यदि राम की आय श्याम से बारह एक बाई दो प्रतिशत अधिक है तो श्याम की आय राम से कितने प्रतिशत अधिक हो, कम होगी? ठीक है, तो देखो भाई, एक है राम, एक है श्याम। अब इसमें मोर और लेस का है। अब हमें ये पता होना चाहिए कि साढ़े बारह प्रतिशत क्या होता है। इसको हम रेशियो में कन्वर्ट कर लेंगे। रेशियो में कन्वर्ट करा, ये हमारा गुणा हो गया चौबीस और ये प्लस हो जाता है एक, ये हो गया पच्चीस बाय दो परसेंट, यही तो है। अब परसेंटेज को हमें फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, हंड्रेड से क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं, हंड्रेड से डिवाइड कर देते हैं। तो ये हमारा टू मल्टीप्लाई में आ जाएगा, तो ये आ जाएगा हमारा वन बाई एट। क्या आ गया, वन बाई एट है। ठीक है, अब एट था Ram, if the income of Ram is, Ram की आय ज़्यादा है कितनी, साढ़े बारह प्रतिशत, तो वो है वन बाई एट, मतलब कि आठ का वन बाई एट करोगे कितना आ जाएगा, एक आएगा, और एक ज़्यादा है तो कितना आ गया, नौ। तो मतलब कि ये वाला हमारा ओरिजिनल वैल्यू होता है और ये हमारा इंक्रीज होता है। ठीक है, तो आठ से नौ हो गया, मतलब कि राम की आय है नाइन और श्याम की आय है नौ। तो अब क्या पूछा है, श्याम की income of Shyam is less than that of Ram, कितना कम है, तो एक कम है। क्या है, एक कम है, किससे, हमारा राम से कितना कम है, यही तो पूछा है। तो ये कितना आ जाएगा डिवाइड करने से, हमारा आ जाएगा ये, ये परसेंटेज आ जाएगी। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर वन क्या है, बिल्कुल राइट आंसर है। और हमें पता भी होना चाहिए, क्या पता होना चाहिए, हमारा वन बाई नाइन फ्रैक्शन क्या होता है, ये होता है। अब ये वाला फ्रैक्शन दे देगा, जैसे ये दे रखा है eleven by one by nine percent आया ना हमारा, तो इसका फ्रैक्शन क्या होता है, वन बाई नाइन होता है। तो कुछ फ्रैक्शन याद भी कर सकते हैं, वरना सिंपल तरीका तो यही है, परसेंटेज को हमें फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है, डिवाइड कर दीजिए हंड्रेड से और और हमारा अगर हम्म, हमारा फ्रैक्शन है उसे परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, ये हमें पता है। तो ऑप्शन नंबर ए क्या आ गया, बिल्कुल राइट आंसर आ गया। अब इसी कंसेप्ट पर एक नया क्वेश्चन, इसको आप खुद करने की कोशिश करेंगे। If Neeti Neeta's salary is 25% more than Papaiya's salary, then the percentage by which Papaiya's salary is less than Neeta's salary is. यदि नीता का वेतन पपैया से 25% अधिक है तो पपैया का वेतन नीता से कितने प्रतिशत कम है? देखो बताओ क्या होगा इसका आंसर। एक है नीता, एक क्या है पपैया, ये दो लड़कियां हैं। अब नीता की सैलरी क्या है, मोर है, कितनी, 25%। हमारे, हमें पता होना चाहिए 25% क्या होता है। क्या करेंगे, 25 को 100 से डिवाइड कर देंगे, तो 25 और ये 1, तो ये आ गया 1/4। कितना है, 1/4 है फ्रैक्शन, मतलब कि हमारा 4 है और एक ज़्यादा, तो कौन सा ज़्यादा है, नीता की सैलरी ज़्यादा है ना, तो ये हमारा 4 है पपैया और ये हमारा एक ज़्यादा है मतलब 5 है। यही बात है। अब इसमें ये पूछा है पपैया की सैलरी कितनी कम है नीता से, तो एक कम है, ऑब्वियसली एक कम है, किससे, नीता से, तो नीता का नीचे आ जाएगा और हमारा 100 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, किस लिए, परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए। इसको इससे कट करेंगे तो ये आ जाएगा 20, ये हमारा आ जाएगा 20%। 20% ऑप्शन नंबर बी क्या है, बिल्कुल राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर बी क्या है, बिल्कुल राइट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए। ठीक है, चीज़ें क्लियर हो रही है, चीज़ें क्लियर हो रही है बेटा, ये कंसेप्ट तो सीख गए। ठीक है, आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4। अब ये है हमारा 80%, if 80% of a number added to 80 gives the result as the number itself, then the number is. अब 80% किसी का नंबर है, उसमें ऐड करा कितना, 80। तो देखो <clears throat> यदि किसी संख्या के 80% में 80 जोड़ जाता है तो परिणाम, प्राप्त परिणाम हमें संख्या के बराबर है, तो संख्या क्या है। तो देखो हमने मान लिया वो नंबर हमारा x है। अब 80% इसका ही तो जोड़ रहे हैं x का, में कितना जोड़ रहे हैं, 80 जोड़ रहे हैं, और हमें क्या संख्या प्राप्त हो रही है, एक्स ही प्राप्त हो रही है। यही तो बात कही है। ये हमारा आठ बाई टेन लिख सकते हैं, ये एक्स और ये एक्स है, ये लिख सकते हैं, और ये हमारा 80, ये एक्स, ये चीज़ है। अब 80 हमारा इस तरफ ही रहने दिया और एक्स को इधर ले गए, ऐसे ले जा सकते हैं। ये हमारा किसके बराबर हो जाएगा, ये हमारा आ जाएगा टू बाई टेन एक्स, यही तो आएगा। अब x हमारा किसके बराबर है बेटा, x हमारा बराबर आ जाएगा 400 के। x हमारा ये 1 और ये 5 और ये इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये 400 आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी क्या है, बिल्कुल राइट आंसर है। Option number C is very correct answer for this question. ठीक है, समझ में आ गया। 80% ऑफ ए नंबर कहा था ना, किसी संख्या का 80% कहा था, तो हमें पता है 80% क्या होता है, एट्टी बाई टेन होता है, ये होता है। तो ऐसे करके हमारा ये आंसर आ गया, कितना आ गया, 400। सी पार्ट क्या है, बिल्कुल राइट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अब फिर से वही मोर वाला, the income of C is 20% more than B and the income of B is 25% more than C. Find by how much percentage is C income more than A percent. तो देखो तीन आदमी दे दिए, दो ना देकर इस बार तीन आदमी दे दिए। अब किस किस की बात कर रहा है, the income of C is, C की बात कर रहा है, सी ज़्यादा है कितने, 20%। तो हमें 20% पता होना चाहिए। 20% क्या होता है, ट्वेंटी बाई हंड्रेड, ये हो गया one by five, one by five है मतलब फाइव पहले वैल्यू है और एक ज़्यादा है, तो कौन सा ज़्यादा है, the income of A C is more, किससे, बी से। तो बी की वैल्यू मतलब 5 है और ये हमारी 6 है, एक ज़्यादा है। ठीक है, चीज़ें क्लियर हो रही है। एक तो ये चीज़ आ गई। आ, अब दूसरी बात क्या कही है, the income of B is 24% more than A is percent. 25% क्या है, ज़्यादा है, तो 25%, 25 बाय हंड्रेड, ये क्या आ गया, वन बाई फोर आ गया, फोर से एक ज़्यादा है, 4 थी पहले और एक ज़्यादा है, तो इनकम ऑफ बी ज़्यादा है कितनी, 25%। तो ए मतलब 4 है तो एक ज़्यादा ये है, तो ये हमारा पाँच है, तो ये तो पह, पहले से ही पाँच है, तो इसको यहीं पर लिख देंगे, वरना अगली लाइन में लिखते हैं और फिर हमारा वही गड्ढा भरो मेथड इस्तेमाल होता है, वो अगले क्वेश्चन में देख लेंगे। तो ये हमारी चीज़ क्लियर हो गई। अब इसके अंदर पूछा है find by how much percentage is C's income more than किससे, ए से। ए से कितना ज़्यादा है, ए चार है और ये छः है, तो छः माइनस चार दो ज़्यादा हो गए। अब किससे पूछा है, मोर देन ए, तो ए को क्या रखना पड़ेगा, नीचे रखना पड़ेगा और मल्टीप्लाई हंड्रेड कर देंगे, तो ये आ गया वन बाई टू, ये कितना आ गया फिफ्टी परसेंट हमारा आंसर आ गया। ऑप्शन नंबर बी क्या है, बिल्कुल राइट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए। ऑप्शन नंबर बी क्या है, बिल्कुल राइट आंसर है बेटा। ठीक है, चीज़ें क्लियर हो रही है, क्लियर हो गई चीज़ें। तो ये है भाई हमारा आंसर। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर, तो दो क्वेश्चन रह गए, तो ये भी क्वेश्चन उसी तरह है। क्या है, two numbers are respectively twenty percent and fifty percent of a num a third number. ठीक है, what percent is the first number of the second, मतलब कि दो नंबर है हमारे, वो क्या है, थर्ड नंबर के बीस परसेंट है और हमारा पचास परसेंट है। <clears throat> अब बीस परसेंट को कैसे लिख सकते हैं, तो पहले तो हम नंबर लिख लेते हैं, एक दो तीन, तीन नंबर हो गए, ये ही हो गए। अब बीस परसेंट है तो बीस अपॉन सौ मतलब कि एक बाय पाँच, ये चीज़ आ गई। ठीक है, अब बीस परसेंट है हमारा किसका, एक्स का, थर्ड नंबर का। हमने थर्ड नंबर को मान लिया भाई, आ, हमने मान लिया ये हमारा है third number hundred, third number हमारा क्या है, हंड्रेड है। तो ये क्या है, ट्वेंटी परसेंट है, ट्वेंटी परसेंट है टू नंबर्स, तो ट्वेंटी परसेंट है पहले वाला, ट्वेंटी परसेंट कितना हो जाएगा, हंड्रेड से हंड्रेड कट जाएगा, तो ये आ गया ट्वेंटी, यही तो बात हो गई। और fifty percent of third number, fifty percent, ये फिफ्टी आ गया। तो ऑल जीरो से जीरो जीरो, इनकी एक एक जीरो कट सकती है, तो ये दो पाँच दस, यही तो हमारा रेशियो आ गए इसके। अब क्या पूछा है, What percent is the first number of the second, ये फर्स्ट नंबर क्या है, सेकंड का कितना परसेंट है, तो ये कर लो, फर्स्ट नंबर सेकंड नंबर, ये हमारा ट्वेंटी, ये आ गया फोर्टी आ गया, twenty into two forty percent. Option number D क्या है, बिल्कुल राइट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए। ऑप्शन नंबर डी क्या है, बिल्कुल सही उत्तर है फोर्टी परसेंट। समझ में आ गई चीज़ें? इस कंसेप्ट की ज़रूरत नहीं पड़ी। क्यों नहीं ज़रूरत पड़ी? क्योंकि इसके अंदर मोर की बात नहीं की गई। मोर की बात करता देन हम क्या करते, इसको लगाना पड़ता है रेशियो के साथ, किससे सिंपल हो जाती है चीज़ें। वैसे तो हम क्या कर सकते हैं, वैसे देखो मैं अगर आपको बताना चाहूँ तो जैसे कि हमारा कोई भी नंबर हमारा हंड्रेड परसेंट होता है, अब उसमें ट्वेंटी परसेंट जैसे बोला ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा है, ट्वेंटी परसेंट मोर है, तो वो कितना ज़्यादा हो गया, तो वन ट्वेंटी परसेंट निकाल लो, ये मतलब होता है। अब कोई भी नंबर हंड्रेड परसेंट होता है, अब कम बता दिया, लेस है, कितना, माइनस ट्वेंटी परसेंट है, मतलब कि कम है, तो ये कितना आ जाएगा, एट्टी परसेंट निकाल लो उस नंबर का। तो ये आपका ट्रेडिशनल मेथड है, ऐसे कर सकते हैं, वरना रेशियो वाले कर, रेशियो के करने से तो बहुत बढ़िया, बहुत आसानी से चीज़ें हो जाती है क्लियर। ठीक है, अब देखते हैं last question of the day, आज का आखिरी प्रश्न क्या है। Two numbers are respectively of third number, तो ये तो वही चीज़ हो गई। अच्छा अच्छा अच्छा, तो रेशियो पूछा है, तो रेशियो भी हमने निकाल लिया था, चलो लेकिन फिर से एक बार निकाल लेते हैं। ये हमारा वन और टू और ये थ्री नंबर, हमने मान लिया नंबर थर्ड को टेन मान लिया इस बार। अब फर्स्ट नंबर हमारा ट्वेंटी परसेंट है, तो ट्वेंटी परसेंट है, ट्वेंटी परसेंट मतलब ये होता है ना ट्वेंटी परसेंट किसका, थर्ड नंबर का। थर्ड नंबर क्या टेन है, ये टेन से टेन हो गया, ये टेन टू जा तो टू आ गया, यही तो होता है। और फिफ्टी परसेंट है थर्ड नंबर का, fifty by hundred, third number कितना है भाई टेन है, टेन से ये कट गया टेन बार और ये टेन से ये फाइव बार, तो ये हमारा आ गया फाइव। अब हमें पूछा है, क्या पूछा है, then the ratio of the two number.
तो दो नंबर का हमारा रेशियो पूछा है, तो हमें पता है भाई रेशियो क्या है, दो रेशियो पाँच है, दो रेशियो पाँच है पहले और दूसरे नंबर का, यही तो पूछा है। ऑप्शन नंबर ए क्या है, बिल्कुल राइट आंसर है। चीज़ें क्लियर हो रही है। तो ये क्वेश्चंस आपके परसेंटेज से आते हैं, ठीक है। इस टाइप के आपके क्वेश्चन परसेंटेज से देखने के लिए मिल जाएंगे, या तो डायरेक्ट कंपेयर कराता है। अगर मोर की बात करेगा तो आपको परसेंटेज, जो भी परसेंटेज दिखे उसको रेशियो में कन्वर्ट कर लेना। नीचे वाला उसका ओरिजिनल वैल्यू रहती है, फिर ऊपर वाली चीज़ क्या रहती है, उतना बढ़ गया। अब आ, मैं अगर बात करूं आपके साथ कितना परसेंट भाई, twenty four, twenty five, twenty five, fifty, तो ऐसे आप करके देख लेंगे, है ना, ये चीज़ें होती है। तो कितना भी परसेंटेज आ जाए, परसेंटेज को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है, परसेंटेज को बेटा फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, हंड्रेड से डिवाइड करना पड़ेगा परसेंटेज को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए। और हमारा जो अगर फ्रैक्शन है उसे परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, ठीक है। ये चीज़ें क्लियर हो गई। तो उम्मीद कर रहा हूँ चीज़ें क्लियर हुई है। क्लियर हुई है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। Thank you for watching this video. Have a good day. जय हिंद, जय भारत।